नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल SimpleLiving में। आज दोस्तों मैं Hollyhock के सीड्स कलेक्ट करूंगी और उसके पहले मैं आपको ढेरों फूल खिले हुए हैं मेरे ऑर्गेनिक गार्डन में, तो वो आपको मैं आज दिखा रही हूँ। और मैं अक्सर दिखाती हूँ और मैं इसलिए भी दिखाती हूँ कि देखिए दोस्तों, ये सारे ऑर्गेनिक फ्लावर्स हैं, मतलब मैंने कभी भी इसमें कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र या पेस्टिसाइड नहीं यूज़ किया है। और आप देखिए कितनी अच्छी ब्लूमिंग होती है। तो बहुत सारे फूल खिले हैं। ये देखिए, ये इससे मैंने आपको नहीं मिलवाया था अभी दो तीन दिन पहले जब मैंने वीडियो बनाया था। ये है प्लुमेरिया चंपा, नाग चंपा वैसे इसको बोलते हैं, लेकिन ये नाग चंपा इसकी सिर्फ पत्तियां नाग जैसी होती हैं, एक्चुअल नेम जो इसका प्लुमेरिया चंपा ही है। बाकी दोस्तों गुड़हल आप पहचानते ही हैं। ये देखिए, ये हिबिस्कस देखिए कितने खिले हुए हैं। तो ये देखिए, ये जो Hollyhock है अभी भी फूल खिल रहा है और मैं इसकी कोई केयर नहीं कर रही हूँ। तो बस मुझे आज इसके सीड्स भी कलेक्ट करने हैं और मेरा जिससे कि पॉट्स भी खाली हो जाएंगे, मैं फिर उसमें और भी कुछ ग्रो कर सकूँगी। और ये देखिए मॉस रोज़ पॉर्चुला का, ये सारे के सारे जितने आप देख रहे हैं सब वेस्ट मटेरियल में लगे हुए हैं और बहुत अच्छे रहते हैं गर्मियों के लिए। पॉर्चुला का हो गया या आपका कोचिया हो गया, ये सारे प्लांट्स। <laughs> और पॉर्चुला का देखिए, ये देखिए, ये झाड़ू में लगाया हुआ है और ये झाड़ू में भी फूल खिल गया है। <laughs> तो ये देख रहे हैं ना, ये झाड़ू का है और ये अभी इस सीज़न का नहीं है, ये पिछले सीज़न का लगा हुआ है इसी में। और ये टिकोमा और ऑरेंज वाला है। बाकी दोस्तों गुड़हल, इस सब की केयर टिप्स मैं बता चुकी हूँ कैसे गर्मियों में करना है। और ये तो यहीं पे धूप में रखा हुआ है बस। यहाँ पे जो सनलाइट आप देख रहे हैं, सनलाइट अभी बारह बजे तक आएगी, उसके बाद इधर से चली जाएगी। तो आंधी में बस मुझे बचाना पड़ता है। मैंने सबको एक जगह सब सटा के रख दिया है कि गमले आंधी से गिरेंगे तो वो टूटे गिरेंगे ही नहीं मतलब। तो ये देखिए, ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम, ये इतना लंबा है ना ये प्लांट, तो इसको ये गिर जाता है मेरा। और ये छोटे छोटे जो इस तरीके से फंसा फंसा के मैंने ऐसे, इसीलिए मैंने इन सबको रख दिया है कि आंधी में गिरे नहीं जिससे, तो इस बार की आंधी में ये बचे हुए थे। और ये सारे कुछ फ्लावरिंग प्लांट्स जो हैं ये ग्रीन नेट के नीचे इसको रखा हुआ है, थोड़े से डेलिकेट हैं भाई। ये इंग्लिश रोज़ है, इंग्लिश रोज़ इतनी गर्मी, इतनी तपती गर्मी में भी खिल रहा है, यही बहुत बड़े। और इसी वाले प्लांट से मैंने दोस्तों शक्कर हटाई थी अभी कुछ दिन पहले ना, सेवन लीव्स वाला जो वीडियो मैंने बनाया था, इसी प्लांट से हटाई थी मैंने। और ये सारे प्लांट्स मैं आपको दिखाई थी अभी थोड़े दिन पहले मैंने दिखाया था। और चलिए अब मैं सीड्स कलेक्ट करती हूँ।
ये देखिए, ये इसके मतलब Hollyhock के ये सीड पॉट्स हैं। मैंने छोड़ दिए थे क्योंकि मुझे अब कलेक्ट करना था और इसमें बहुत सीड पॉट बनते हैं तो इतना पॉसिबल नहीं होता कि ये देखिए इस तरह से मैंने तोड़ लिया है। बहुत हाइट में बढ़ने वाला प्लांट है ये, ज़मीन में लगा होता है तो बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत लगता है ये। ये देखिए इसमें बर्ड्स अभी भी आ रही हैं, लेकिन अभी इधर भी मैंने इसकी एकदम केयर नहीं की, छोड़ दिया था बिल्कुल इसको। ये देखिए, चलिए इसको मैं इसके सीड्स सीड पॉट मैंने ले लिया, मैं आपको दिखाती हूँ। अगर नहीं हम तोड़ते ना तो फिर ऐसे इधर उधर सब सूख सूख के ना ऐसे ये गिर जाते हैं। इस तरीके से गोल होते हैं और इसमें इसमें ढेरों सीड है। मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना, बहुत तेज़ धूप है इस समय, एकदम तेज़ धूप में कुछ ठीक से ना कैमरे का फोकस भी नहीं बन रहा है तो समझ में आ नहीं रहा है। मैं थोड़ा सा अच्छा ज़मीन पे इसको डाल, अब अब सही से दिख रहा होगा क्योंकि बहुत तेज़ इस समय धूप है। ये देखिए, ये सारे जो जितने गोल गोल से हैं ना, ये सब सीड है और ढेरों सीड होते हैं एक प्लांट में, एक सीड पॉड में। ये देखिए, सबसे अच्छा सीड पॉड ये है। नहीं, ये वाला नहीं है, ये नहीं निकलेगा क्योंकि इसमें हरा हरा सा दिख रहा है ना, जो थोड़ा सा ड्राई सा हो जाता है। ये देखिए, ये कच्चा कच्चा सा है, अगर ये सूख गया होता तो ये अपने आप निकल आता, ये नहीं निकल रहा है। तो हमें ऐसा सीड पॉड लेना चाहिए सेव करने के लिए जो अपने आप से निकल आए उसमें से। और अगर थोड़ा सा मॉइस्चर रह जाएगा तो फिर वो आपका जुलाई अगस्त बरसात आते आते ना सड़ जाएगा, सब में फफूंदी लग जाएगी। मैं कुछ भी नहीं लगाती हूँ, अगर आपको ज़रा सा भी लग रहा है तो थोड़ा सा हल्दी या कोई चीज़, हल्दी या सिनेमन पाउडर, वो मतलब दालचीनी वाला पाउडर है वो अपना डाल के और एयर टाइट कंटेनर में, ज़िप वाले पॉली बैग में किसी ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे जिसमें कि एयर नहीं जाए, कूल एंड ड्राई प्लेस में आप रख दीजिए, बस चल जाएंगे सीड, सीड्स ख़राब नहीं होंगे। ये देखिए इस तरीके से इसके सीड्स हैं इसमें। मैं अभी ठीक से पूरा निकाल के दिखाती हूँ, आप ये देखिए, क्योंकि बहुत तेज़ धूप है ना इस समय, कुछ ठीक से नहीं दिख रहा है। ये देखिए, ये है सीड पॉड, इसके अंदर बहुत बहुत सीड्स हैं। तो हाँ, इसको लगाना कब होगा? उधर अक्टूबर लास्ट में, मतलब दिवाली के ख़त्म होने के बाद, क्योंकि इसके जो फ्लावर हैं आप देख ही रहे हैं, मई का महीना है, अभी तक खिल रहा है, तो दीपावली के बाद ही इसको ग्रो करेंगे। ये देखिए भरा हुआ है इसके अंदर पूरा, इस तरीके से हैं इसके सारे सीड्स। अगर ज़रा से भी आपको नमी लग रही हो कुछ तो आप उसको हवा में सुखा लीजिएगा। हवा का मतलब शेड में सुखाइएगा, धूप में नहीं सुखाइएगा, सनलाइट में नहीं, ऐसे।
मैंने अभी इसको <laughs> ऐसे बस ज़मीन पर निकाल दिया, अभी मैं इसको ठीक से रख लूँगी। नहीं तो क्या होता है ना, न्यूज़पेपर में भी रख देंगे तो थोड़ी सी नमी इसकी जितनी भी होगी ना वो हट जाएगी, चली जाएगी। ये देखिए, ये मेरा जो है ना, ये मारून वाला है। कई कलर आते हैं इसमें, कम से कम नहीं तो पांच कलर तो इसमें तो मैंने देखे हैं, खुद देखे हैं। बहुत सुंदर सुंदर कलर आते हैं, आप ज़रूर लगाइएगा अक्टूबर नवंबर में जब लगाइएगा इसको, बहुत अच्छा है। चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा और Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करिएगा। Bye, thank you.